नवस्कार में सब सफाय एरहन आपका कास तक विस्वाज़त करता हूँ। सववार को हमने आपको बताया था कि जोत्र अधित्य सिंधिया सब atro Teredo Room जोईन करने के और और 11 मार्च को जोद्र अधित्य सिंध्या ने भारती जंता पार्टी जोइन करने के बाद मत्य प्रदेश में इस्तित्या कुछ अलग हो चुकी है। कमलाद की सरकार पे अब सरकार किरने का खत्रा मंटरा चुका है। हमने स्विशर ने हमारे गेस्ट और हमारे गेस्ट फॉनल अमीन सयानी जी से सवाल पूछा। अमीन जी आपको क्या लगता है कि मत्य प्रदेश में सरकार किर सकती है या कोई चमतकार हो सकता है जिससे कमलाद बच जाए। महें अमीन सयानी समस जाहिर खान का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे एक्सपर्ट ना होने के बावजूद भी इस सवाल के जवाब के लिए बलाया। समस भाई मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि मत्य प्रदेश में सरकार इस समय सच में खत्रे में हैं और हो सकता है कि कमलनात सरकार गिर जाए लेकिन राजनीत में कोई भी स्थाई दोस्त इस्थाई दुश्मन नहीं रहता। यह सारी बात अब निर्वर करेगी बैंगलोर में जो कॉंग्रेस के विधायक और मंद्री हैं वो क्या सोचते हैं उनके मन में क्या है यह बात जैसे बाहर निकल के आएगी तब हमें पता चलेगा कि मत्य प्रदेश में क्या होने वाला है। और सबसे बड़ी बात है कि जो पुराने कानून था पुराना नियम था उसके अनसार विधायक छोड़ के दूसरी पार्टी में चले जाया करते थे और सरकारे गिर जाया करती थी नई सरकारे बन जाया करती थी अजिकल वो नियम नहीं रहा है। और इसी वज़े से वेनवाईयों अब हो सकता है कि कमलात सरकार पर जाये क्योंकि इन सभी विधायकों जिनने ने इस्तिफा दिया है उनकी विधायकी चली जाएगी और विधान सभा में विधायकों की संक्या जो है वो घटके हो जाएगी 106 और बहुमत के लिए किसी भी पार्टी को चाहिए रहेंगे 103 विधायक और इस वक्त भारती जनता पार्टी के पास 107 विधायक हैं तो संभावना तो यह है कि अगर वो सभी विधायक इस्तिफा दे देते हैं और उनकी सदस्यता चली भी जाती है तो भारती जनता पार्टी की सरकार बन सकती है तो बेहनवाईयों, इंतजार कीजिए क्या होता है, पविश्य के गर्थ में क्या छुपा है, कोई नहीं जानता